अस्सलाम वालेकुम। Cell cycle ऐसे इवेंट्स को बोलते हैं जो एक Cell Division से लेकर दूसरी Cell Division के कंप्लीट होने तक सेल के अंदर परफॉर्म हो रहे होते हैं। ये स्टेटमेंट थोड़ी समझनी मुश्किल है, मैं आपको डायग्रामेटिकली समझाता हूँ। यानी एक सेल है तो उस सेल ने कुछ प्रोसेसेस से होकर गुजरना है ताकि वो अपनी नंबरिंग इंक्रीज़ कर सके। सो एक सेल से दो सेल बन रहे हैं, जिसे हम Cell Division भी बोलते हैं, यानी सेल की नंबरिंग इंक्रीज़ हो रही है, ठीक है। सो इस नंबरिंग की इंक्रीज़ होने के लिए सेल के अंदर कुछ इवेंट्स परफॉर्म हो रहे होते हैं और जब भी सेल डिवाइड होगा वो सेम इवेंट परफॉर्म होंगे, तो उन इवेंट्स को cell cycle कहा जाता है, क्योंकि वो सेम होते हैं, बार बार रिपीट होते हैं, इसलिए साइकिल लगा लगा लिया गया है। सो cell cycle में ऐसे इवेंट्स आ जाते हैं जो एक Cell Division से लेकर दूसरी Cell Division के कंप्लीट होने तक सेल के अंदर परफॉर्म होते हैं। क्लियर हो गया। सो cell cycle के जो इवेंट्स हैं उन्हें तकरीबन तीन स्टेजेस में डिवाइड कर लिया गया है। नंबर पहली स्टेज आ जाती है interphase, दूसरी स्टेज आ जाती है mitosis and meiosis, तीसरी स्टेज आ जाती है साइटोकाइनेसिस। Interphase ऐसा फेज़ है जिसमें सेल अपना ज़्यादा वक्त गुजारता है। Mitosis और meiosis, mitosis सेल के अंदर जो न्यूक्लियस की डिवीजन हो रही होती है ना, उसे mitosis और meiosis कहा जाता है। Mitosis बॉडी सेल्स के अंदर हो रही होती है और meiosis जर्म सेल्स के अंदर या Gamete cells के अंदर हो रही होती है, जिसमें स्पर्म सेल्स और एग आ जाते हैं। और साइटोकाइनेसिस फाइनल प्रोसेस होता है जिसमें साइटोप्लाज्म डिवाइड होता है, यानी जब भी सेल ने डिवाइड होना है तो उसमें interphase के दौरान सेल अपने आप को प्रिपेयर करेगा, फिर mitosis प्रोसेस के ज़रिए सेल का न्यूक्लियस डिवाइड होगा, फिर उसके बाद सेल पूरा डिवाइड हो जाएगा या सेल का साइटोप्लाज्म डिवाइड हो जाएगा। क्लियर हो गया। सो इस डायग्राम की मदद से समझते हैं इन तीनों फेजेस को डिटेल से। ओके, उससे पहले मैं आपको एक लाइन बता दूं कि ह्यूमन सेल कल्चर, ये जो मैं आपको डायग्राम बता रहा हूँ, ये आप समझ लें कि आपने ह्यूमंस के कुछ सेल्स लिए हैं, उन्हें इनविट्रो या लैब के अंदर, ठीक है, इनविट्रो यानी कि लैब के अंदर कल्चर मीडियम के अंदर ग्रोथ करवाई है उनकी, ठीक है, ताकि वो डिवीजन करते रहें और उनकी डिवीजन के प्रोसेस को हम अच्छे तरीके से समझ पाएँ। सो ह्यूमन के जो नॉर्मल सेल्स होते हैं उनका जो दौरानिया होता है कल्चर मीडियम के अंदर वो तकरीबन सेवनटीन आवर होता है एक सेल दो में डिवाइड होने का, ठीक है, सेवनटीन आवर या कुछ बुक्स के अंदर twenty hour, sixteen hour, different numbering लिखी गई है। आपने अपना थोड़ा ये पर्चर बड़ा करना है, आपकी बुक के अंदर जो लिखा है आपने पेपर पॉइंट ऑफ व्यू से वही लिखना है, बट आपको ये पता होना चाहिए कि डिफरेंट वेरीज कर सकती हैं ये नंबरिंग। उसकी वजह ये होती है कि कुछ लैब्स के अंदर different type of human cells को स्टडी किया जाता है, कुछ के अंदर different type of human cells, हर एक सेल की जो टाइमिंग है वो डिफरेंट हो सकती है। सो अक्सर औक़ात अगर कोई मैं क्विज़ डाल देता हूँ या वीडियो के अंदर कोई बात करता हूँ तो कुछ स्टूडेंट्स बोलते हैं कि सर ऐसा नहीं है ऐसा है, तो आपकी बुक के अंदर वैसा होगा, बट ओवरऑल जब हम स्टडी कर रहे होते हैं तो ये चीज़ें वेरी कर सकती हैं। इसलिए मैंने आपने नोट किया होगा कि इन ये जो डिटेल लेक्चर वीडियोस हैं इनके अंदर मैंने डेट्स देना बंद कर दिए हैं, क्योंकि साइंटिस्ट और डेट डिफरेंट बुक्स के अंदर थोड़ी बहुत चेंज होती रहती हैं।
सो यहाँ पर स्टडी करते हैं, ये एक ह्यूमन सेल का जो लाइफ साइकिल है कल्चर मीडियम के अंदर, उसे हम स्टडी कर रहे हैं, राइट। सो यहाँ पर आप देख पा रहे हैं ये फेज़, ये आ गया, ये आ गया, ये सारे फेजेस interphase के पार्ट्स हैं। यानी सबसे लंबा टाइम ये जो ग्रीन कलर में आपको नज़र आ रहा है ना, ये ग्रीन कलर में ये सबसे लंबा फेज़ है, इसे interphase कहा जाता है, जिसके अंदर कुछ सब फेजेस मौजूद हैं। फिर ये रेड कलर में mitosis आ जाता है और फिर साइटोकाइनेसिस, जिसको साइटोप्लाज्म की डिवीजन कहा जाता है। सो interphase के अंदर जो सबसे पहला फेज़ होता है उसे G1 phase कहा जाता है। यानी interphase की तीन फेजेस हैं, सब फेजेस हम कह सकते हैं, G one phase, S phase and G two phase, right. So G one phase, G निकला है गैप से, ठीक है। सो ये G1 phase आ गया। कल्चर मीडियम के अंदर इसका टाइम ड्यूरेशन तकरीबन फाइव आवर होता है। याद रखिए, आप अगर ह्यूमन बॉडी को स्टडी कर रहे होंगे वहाँ पर G1 phase सबसे ज़्यादा टाइम के लिए रहता है, ठीक है। लेकिन अगर आप Cell Division के लिए कल्चर करवा रहे हैं सेल को, तो G1 phase की इतनी बड़ी ज़रूरत नहीं है, क्योंकि G1 phase के अंदर सेल मेटाबॉलिकली एक्टिव होता है, अपनी सारी एक्टिविटीज़ परफॉर्म कर रहा होता है, प्रोटीन की सिंथेसिस कर रहा होता है, अपनी ग्रोथ कर रहा होता है और डिफरेंट जो फंक्शन है परफॉर्म करने हैं। बट Cell Division के लिए अगर आपने स्टडी करना है सेल को, तो डेफिनेटली आपने कल्चर मीडियम उस हिसाब से प्रिपेयर किया होता है कि उस सेल को सिग्नल जाएँ कि सेल ने डिवाइड होना है। तो G1 phase के इतनी लंबे अरसे के लिए ज़िंदा रहने की कोई तुक नहीं बनती, ठीक है। सो वहाँ पर कल्चर मीडियम के अंदर G1 phase का जो टाइम ड्यूरेशन है वो तकरीबन फाइव आवर होता है, जिसमें सेल कुछ एंजाइम्स वगैरह, प्रोटीन और अपनी मेटाबॉलिक फंक्शनैलिटी परफॉर्म करते हैं। फिर उसके बाद ट्रिगर मिलता है तो ये सिंथेसिस फेज़ में चले जाते हैं। और नॉर्मल हालत के अंदर G1 phase के बाद कुछ सेल्स बॉडी के अंदर ऐसे होते हैं जो जी नॉट फेज़ के अंदर चले जाते हैं, जिसे क्विसेंट और सेनेसेंट फेज़ भी कहा जाता है, जिसे हम कह सकते हैं नॉन डिवाइडिंग फेज़ हम कह सकते हैं, ठीक है। यहाँ पर मैं लिख लेता हूँ नॉन डिवाइडिंग फेज़। इसका मतलब ये है कि इस फेज़ के अंदर सेल की डिवीजन बिल्कुल स्टॉप हो जाती है। और कुछ ऐसे सेल्स हैं जिनकी डिवीजन हमेशा के लिए स्टॉप हो जाती है, वो जी नॉट फेज़ में एंटर हो जाते हैं। जैसे कि कुछ न्यूरॉन्स ऐसे होते हैं जो एक ही बार बनते हैं और पूरी लाइफ के लिए फंक्शन परफॉर्म करते रहते हैं, अनलेस वो डिसइंटीग्रेट या कोई बीमारी जैसे अल्जाइमर वगैरह में वो डिग्रेड ना हो जाएँ, राइट। और कुछ सेल्स ऐसे होते हैं जो कुछ अरसे के लिए जी नॉट फेज़ में जाते हैं, फिर उन्हें ट्रिगर मिलता है, कुछ सिग्नल्स मिलते हैं, वो अगेन से Cell Division वाले प्रोसेस में चले जाते हैं। सो, अगर G1 phase को सिग्नल मिलता है कि आपने डिवाइड होना है, तो G1 phase एकदम से चला जाता है सेकंड फेज़ में, जिसे S फेज़ कहा जाता है। S निकला है सिंथेसिस फेज़ में। सो S फेज़ सबसे इंपॉर्टेंट फेज़ है Cell Division के हिसाब से, बिकॉज इस फेज़ के अंदर डीएनए रेप्लिकेशन होती है, ठीक है। डीएनए की क्या होती है, रेप्लिकेशन होती है।
और ये सेंस आपके सामने अब बनना चाहिए कि अगर सेल ने डिवाइड होना है तो उसके डीएनए को डबल होना चाहिए ताकि पूरा आधा डीएनए एक सेल में चला जाए, आधा दूसरे में चला जाए। सो एक्चुअली में वो पूरा डीएनए एक सेल में, एक सेल से दूसरे सेल में ट्रांसफ़र हो रहा होता है अगर हम mitosis की बात करें तो। इस कॉन्सेप्ट को आपको मैं यहाँ पर समझाता हूँ। लेट्स से ये एक न्यूक्लियस है, उसके अंदर डीएनए मौजूद है, ठीक है। वैसे वैसे तो डीएनए इस स्ट्रक्चर में नहीं होता, क्रोमेटिन के फॉर्म में होता है, जो टेंगल्ड स्ट्रक्चर होती है या उलझे हुए धागे की तरह होता है। यानी कि लेट्स से ये एक क्रोमोसोम है और ये इस फॉर्म में पड़ा हुआ है, ठीक है। सो यहाँ पर मैंने थोड़ा कंपैक्ट बना दिया है, यानी क्रोमोसोम की स्ट्रक्चर बना दिया ताकि आपको समझ अच्छे से आ सके, ठीक है। सो क्रोमोसोम की स्ट्रक्चर कैसी होती है कि सेंट्रोमेयर एक सेंट्रल पार्ट होता है जिसके इर्द गिर्द जो डीएनए है वो थोड़ा सा लूजली आर्म सा बनाया होता है, एक बाजू सा बना होता है। सो ये एक बाजू आ गया, ठीक है। सो इसे क्रोमेटिड कहा जाता है। सो इस क्रोमोसोम का क्या है, एक क्रोमेटिड है, यानी ये एक बाजू है और ये वाला जो जॉइंट है ये सेंट्रोमेयर है, ये वाला जॉइंट क्या है, सेंट्रोमेयर है, ठीक है। सो ह्यूमन बॉडी के अंदर कितने chromosomes होते हैं सोमेटिक सेल के अंदर? 46 chromosomes होते हैं, राइट। सो इसका मतलब है ह्यूमन बॉडी के अंदर हर सेल के अंदर जो क्रोमोसोम है वो इस तरीके से 46 की तादाद में मौजूद होते हैं। यहाँ पर जस्ट मैंने एक ड्रा कर रखा है, राइट। ओके, अब जैसे कि मैंने आपको बताया कि सेल ने डिवाइड होना है, सो G1 phase से जैसे ही सिंथेसिस फेज़ में जाएगा तो सेल के अंदर ये जो क्रोमोसोम है जो कि बेसिकली डीएनए से मिलकर बना होता है, ये डुप्लीकेट होना शुरू हो जाएगा, यानी डीएनए अपने आप को रेप्लिकेट करना शुरू कर देगा ताकि डीएनए की क्वांटिटी डबल हो जाए, ताकि जब सेल डिवाइड हो तो ये सेम क्रोमोसोम हर एक सेल में जा सके। सो सेकंड सिनेरियो क्या होगा कि जब ये डीएनए इसका रेप्लिकेट होने लगेगा तो होगा क्या कि सेंट्रोमेयर वाला एरिया वहाँ पर ही मौजूद होगा। लेट्स से ये ओल्ड डीएनए है, ठीक है, यानी जो क्रोमोसोम ओल्ड क्रोमोसोम हम इसे कह सकते हैं, और ये क्रोमोसोम का न्यू पार्ट बना है। बट क्योंकि ये आपस में जुड़ा हुआ है इसलिए हम इसे सिंगल क्रोमोसोम ही मानेंगे और इस सिंगल क्रोमोसोम के अंदर डीएनए की क्वांटिटी डबल हो चुकी है। यहाँ पर आप देख पा रहे हैं डीएनए की क्वांटिटी जो सेल को नीड होती है वही है। यहाँ पर ये सारा डीएनए रेप्लिकेट होकर इस तरीके से अपने आप को तैयार कर लिया है इस डीएनए ने, ताकि सेल जब डिवाइड हो तो ये डीएनए भी साथ में डिवाइड हो जाए और सेम नंबर ऑफ क्रोमोसोम अगले सेल में चले जाएं। ये mitosis का केस हम स्टडी कर रहे हैं। सो यहाँ पर टू क्रोमेटिड्स बन चुके हैं, एक क्रोमेटिड ये वाला आ गया और एक क्रोमेटिड ये वाला आ गया, और इन क्रोमेटिड्स को सिस्टर क्रोमेटिड्स कहा जाता है।
सिस्टर क्रोमेटिड्स। सिस्टर क्रोमेटिड्स क्यों कहा जाता है? बिकॉज ये एक दूसरे के सिमिलर हैं, यानी इससे ही रेप्लिकेट होके ये वाला क्रोमेटिड बना है, डीएनए सेम है, सो ये दोनों आपस में सिस्टर क्रोमेटिड्स आ गए। सो हुआ क्या है कि रेप्लिकेशन हुई है डीएनए की हर क्रोमोसोम के अंदर, राइट। अब आप देखें जब इस सेल ने डिवाइड होना है या इस न्यूक्लियस ने डिवाइड होना है तो ये यहाँ सेंटर से सेपरेट हो जाएगा, ठीक है। वो mitosis में डिटेल से हम स्टडी करेंगे। ये क्रोमोसोम इस तरीके से सेंटर से सेपरेट हो जाएगा, तो ये अब क्रोमोसोम एक क्रोमोसोम दो में बट जाएगा, ठीक है, और एक पार्ट एक सेल में चला जाएगा, दूसरा पार्ट दूसरे सेल में चला जाएगा। अब अगर आप इस सेल को देखें और इस इस सेल के न्यूक्लियस को देखें और इस न्यूक्लियस को देखें तो ये दोनों सेम हैं। तो आप देख पा रहे हैं कि दोनों न्यू सेल के अंदर या न्यूक्लियस के अंदर सेम अमाउंट ऑफ डीएनए या सेम क्रोमोसोम इंटर हुआ है। सो इस तरीके से सिंथेसिस फेज़ के अंदर डीएनए अपने आप को रेप्लिकेट करता है, बट रेप्लिकेट होने के बाद भी उसके क्रोमेटिड्स दो हो जाते हैं, बट वो क्रोमेटिड सेपरेट नहीं होते, इसलिए हम इसे एक ही क्रोमोसोम लेते हैं। अब ऐसा नहीं है कि हम कहें कि सिंथेसिस फेज़ के अंदर क्रोमोसोम डुप्लीकेट हो जाते हैं, क्रोमोसोम की नंबरिंग डबल हो जाती है, ऐसा नहीं है। क्रोमोसोम 46 ही रहते हैं, हर क्रोमोसोम के अंदर जो डीएनए की अमाउंट है वो डबल हो जाती है, ताकि जब सेपरेशन हो तो डीएनए जब सेपरेट होगा तो क्या होगा, अलग अलग क्रोमोसोम दोबारा से मेंटेन हो जाएंगे, जो इस डायग्राम के ज़रिए मैंने आपको समझाने की कोशिश की है। सो बहुत ज़्यादा स्टूडेंट्स को यहाँ पर कंफ्यूजन होती है, मैंने कोशिश की आपको आसानी से समझाऊँ, अब पता नहीं आपको समझ आई है कि नहीं आई। ओके, जो सिंथेसिस फेज़ होता है ये तकरीबन अगर हम कल्चर मीडियम की बात करें तो कल्चर मीडियम के अंदर सिंथेसिस फेज़ का ड्यूरेशन सबसे ज़्यादा होता है, तकरीबन सेवन आवर्स। कल्चर मीडियम की बात कर रहा हूँ। नॉर्मल हालत में मैंने आपको बता दिया था कि G1 phase का दौरानिया ज़्यादा होता है, ठीक है, और सिंथेसिस फेज़ का दौरानिया इसलिए ज़्यादा होता है कि यहाँ पर डीएनए की रेप्लिकेशन हो रही होती है कल्चर मीडियम के अंदर, ठीक है। आपने सिनारियो मिक्स नहीं करने। नॉर्मल बॉडी के अंदर G1 phase की टाइमिंग ज़्यादा होगी, लेकिन अगर आप कल्चर मीडियम को देख रहे हैं जिसमें सिर्फ आपने सेल की डिवीजन करवानी है, वहाँ पर ज़्यादा टाइम लगेगा सिंथेसिस फेज़, क्योंकि उसके अंदर डीएनए की रेप्लिकेशन होगी। और एक और मैकेनिज्म होगा सिंथेसिस फेज़ के अंदर ही, जिसे हम बोलते हैं कि जो सेंट्रियोल्स हैं वो डुप्लीकेट होकर सेल के अंदर मौजूद हो जाएंगे। यानी सेंट्रियोल्स आप जानते हैं पेयर ऑफ सेंट्रियोल मौजूद होता है एक सेल के अंदर, ठीक है, और जिस रीजन में सेंट्रियोल्स मौजूद होते हैं उसे सेंट्रोसोम कहा जाता है। सो लेट्स से ये सेंट्रियोल है तो इसकी डुप्लीकेशन होगी, ठीक है। सो डुप्लीकेशन कैसे होगी कि लेट्स से ये एक सेंट्रियोल आ गया और ये दूसरा सेंट्रियोल आ गया, ठीक है, और इन सेंट्रियोल्स की क्या होगी, डुप्लीकेशन होगी। डुप्लीकेशन का मतलब क्या है, ये दो हैं तो ये कितने हो जाएंगे, चार हो जाएंगे, राइट। सो न्यू वन को मैं ग्रीन से ड्रा कर कर रहा हूँ, ठीक है। सो यहाँ पर ये दो सेंट्रियोल्स हो चुके हैं, या सॉरी सेंट्रियोल्स तो पेयर में होते हैं, सो फोर सेंट्रियोल्स हो चुके हैं, यानी दो पेयर बन चुके हैं, ठीक है। सो सेंट्रियोल का की नंबरिंग भी डबल हो जाती है एस फेज़ के अंदर। और ये सेंट्रियोल क्यों मैं आपको बता रहा हूँ, क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं, because centriole से स्पिंडल फाइबर जनरेट करते हैं जो कि माइक्रोट्यूब्यूल्स हैं, और माइक्रोट्यूब्यूल्स आप जानते हैं ट्यूबुलिन प्रोटीन से मिलकर बनी होती हैं। और ये माइक्रोट्यूब्यूल्स का काम क्या होता है कि क्रोमोसोम को दरमियान से पकड़ के सेपरेट करना, जो आगे mitosis में हम डिटेल से देखने वाले हैं। क्लियर हो गया। सो यहाँ पर दो इंपॉर्टेंट चीज़ें मैंने आपको मेंशन कराई, एक डीएनए रेप्लिकेशन, दूसरा सेंट्रियोल डुप्लीकेशन। सेंट्रियोल डुप्लीकेशन, और यही interphase के सबसे इंपॉर्टेंट फेज स्टेप्स हैं, ठीक है। अब यहाँ पर डेफिनेटली ऑर्गेनेलीज वगैरह भी डुप्लीकेट हो रहे होते हैं, बट सेंट्रियोल इसलिए मेंशन करवाना ज़रूरी होता है कि एक तो सेल के अंदर सिर्फ दो, एक सेल के अंदर सिर्फ दो सेंट्रियोल मौजूद होते हैं, यानी पेयर की फॉर्म में सेंट्रियोल्स होते हैं, राइट। सो इनकी डुप्लीकेशन बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। दूसरा, ये स्पिंडल फाइबर बनाकर Cell Division या माइक्रो सॉरी न्यूक्लियस की डिवीजन में बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर रहे होते हैं। और इसके अलावा जो सेल के अंदर जो ऑर्गेनेलीज होते हैं वो ऑलरेडी ज़्यादा मिकदार में मौजूद होते हैं, जैसे माइटोकॉन्ड्रिया, गोल्जी बॉडीज़, ये ऑलरेडी ज़्यादा मिकदार में मौजूद होते हैं। आल दो कि ये भी डुप्लीकेट होते हैं ताकि सेल में डिवाइड हो सकें, बट इन्हें ना भी लिखा जाए तो इतना मसला नहीं है, ठीक है। सो सिंथेसिस फेज़ में डीएनए रेप्लिकेशन हो चुकी है, सेंट्रियोल वगैरह और बाकी ऑर्गेनेलीज डुप्लीकेट हो चुके हैं। अब नेक्स्ट फेज़ चलता है जिसे जी टू या गैप टू फेज़ कहा जाता है। याद रखिए आपने गैप फेज़ को इस तरीके याद करना है कि गैप फेज़ के अंदर डीएनए की रेप्लिकेशन नहीं होती, यानी गैप वन फेज़ के अंदर भी डीएनए की रेप्लिकेशन नहीं हो रही होगी, ठीक है, और गैप टू फेज़ के अंदर भी डीएनए की रेप्लिकेशन नहीं हो रही होगी। So gap two, gap one phase के अंदर तो ग्रोथ और मेटाबॉलिक एक्टिविटीज़ हो रही होती हैं। गैप टू फेज़ के अंदर जो मेजर इवेंट होता है वो ये होता है कि डीएनए को, डीएनए की रिपेयरिंग को चेक किया जाता है, यानी डीएनए की जो रेप्लिकेशन हुई है उसके अंदर कोई मिसमैच तो नहीं हुआ। सो सिंपली हम कह सकते हैं कि चेकिंग वगैरह हो रही होती है कि Cell Division के लिए जो सेल है वो अच्छी तरीके से रेडी है कि नहीं, ठीक है। सो जी टू फेज़ तकरीबन थ्री आवर के लिए चलता है। फिर इसके बाद नेक्स्ट फेज़ आ जाता है जिसे mitosis कहा जाता है, जो वन आवर में चलता है, जिसके कुछ फर्दर सब फेजेज़ हैं जैसे कि प्रोफेज, Metaphase, Anaphase, Telophase, इन सबको बारी बारी हम देखेंगे। Mitosis को कैरियोकाइनेसिस भी कहा जाता है। कैरियोकाइनेसिस का मतलब होता है न्यूक्लियस की डिवीजन, ठीक है, न्यूक्लियस की डिवीजन। सो न्यूक्लियस की डिवीजन जब होती है, mitosis या meiosis दोनों वजह तरीके से हो सकती है, दोनों को हम स्टडी करेंगे। फिर नेक्स्ट फेज चलता है साइटोकाइनेसिस, जिसके अंदर साइटोप्लाज्म की डिवीजन होती है और सेल एक से दो में डिवाइड हो जाता है। क्लियर हो गया।
ओके, क्विकली मैं आपको रिव्यू करवा देता हूँ ताकि जब हम mitosis स्टडी कर रहे हों तो आपको आसानी से समझ आए। Cell cycle मैंने आपको बताया ऐसे इवेंट्स को बोलते हैं जो एक Cell Division से लेकर दूसरी Cell Division के कंप्लीट होने तक सेल के अंदर परफॉर्म हो रहे होते हैं। और ये इवेंट्स interphase, mitosis और साइटोकाइनेसिस में हमने डिवाइड किए हैं। फिर हमने देखा कि interphase को फर्दर कुछ सब फेजेस में डिवाइड किया गया है, जिसमें G1 phase, S phase और G2 phase है, जिसमें सबसे इंपॉर्टेंट फेज़ S phase है। S phase के अंदर डीएनए की रेप्लिकेशन होती है और सेंट्रियोल और डिफरेंट ऑर्गेनिलीज वगैरह डुप्लीकेट करते हैं। जी फेज़ के अंदर ग्रोथ वगैरह होती है। G2 phase के अंदर चेकिंग और मज़ीद ग्रोथ होती है और सेल का साइज़ बहुत बड़ा हो जाता है ताकि जब डिवाइड हो तो सेल्स का साइज़ बहुत ज़्यादा, जो न्यू डॉटर सेल्स बन रहे हैं वो इतने छोटे ना हो, ठीक है। सो डीएनए की रेप्लिकेशन को समझने के लिए मैंने आपको बताया था, let's say cell के अंदर क्रोमोसोम है, ठीक है, इसमें ये क्रोमेटिड जो बाजू हैं ये डीएनए से मिलकर बने हुए हैं। सो इस डीएनए की रेप्लिकेशन होगी। रेप्लिकेशन का मतलब ये है कि ये डीएनए रेप्लिकेट करके इसी क्रोमोसोम के साथ अटैच होगा। सो क्रोमोसोम की डुप्लीकेशन नहीं हो रही, सिर्फ डीएनए ज़्यादा हो रहा है एक क्रोमोसोम के अंदर। और फिर ये डीएनए जब सेपरेट हो जाता है तो हर सेल के अंदर सेम क्रोमोसोम एंटर होता है जो प्रीवियस सेल के अंदर था, ठीक है। सो ये मैकेनिज्म हमने डिटेल से समझ लिया है। Mitosis को समझने से पहले हमें mitosis की इंपॉर्टेंस का पता होना चाहिए, यानी mitosis के यूजेस क्या है हमारी बॉडी के अंदर, बाकी लिविंग ऑर्गेनिजम्स के अंदर mitosis का बेनिफिट क्या होता है। सो mitosis में बेसिकली होता क्या है कि एक सेल से दो आइडेंटिकल सेल्स बनते हैं, एक सेल से दो सेल्स बनते हैं जो आइडेंटिकल होते हैं, जिनमें क्रोमोसोम नंबर सेम होता है जो पेरेंट सेल के अंदर था, राइट। सो इंपॉर्टेंस की तरफ चलते हैं। पहला पॉइंट मैंने लिखा है कि mitosis ग्रोथ ऑफ ऑर्गेनिजम्स में हेल्प करता है, यानी ऑर्गेनिज्म जो ग्रो कर रहे होते हैं उसमें ज़ाहिर बात है सेल्स की नंबरिंग इंक्रीज़ हो रही है, राइट। सो सेल्स की नंबरिंग कैसे इंक्रीज़ हो रही है? Mitosis के प्रोसेस से इंक्रीज़ हो रही है और वो सेल्स आइडेंटिकल होते हैं। इसकी एक एग्जांपल आप एम्ब्रियो से फीटस को ले लें, यानी जब माँ के पेट के अंदर बच्चे की ग्रोथ हो रही होती है, वो ग्रोथ में क्या हो रहा है, सेल्स की नंबरिंग इंक्रीज़ हो रही है और वो सेल्स की नंबरिंग ज़ाहिर बात है आइडेंटिकल सेल्स की नंबरिंग इंक्रीज़ करवानी है सेल बॉडी के अंदर, फीटस के अंदर। सो उसकी जो नंबरिंग है वो mitosis के प्रोसेस से इंक्रीज़ हो रही होती है। और इसके अलावा बेबी जब एडल्टहुड तक जाते हैं, हम जब बड़े हो रहे होते हैं, इस सब में सेल्स की नंबरिंग इंक्रीज़ हो रही है और उस नंबरिंग इंक्रीज़ करने में mitosis का रोल है, राइट। सो एडल्टहुड तक जो हम ग्रोथ कर रहे होते हैं, बढ़ रहे होते हैं, इस सब में mitosis का रोल होता है, जितने भी लिविंग ऑर्गेनिज्म हैं उनके अंदर अगर हम देखें तो। इसके अलावा सेल रिपेयर, अगर आप एडल्टहुड में पहुंच चुके हैं, अब आप मज़ीद बढ़ नहीं रहे, आपका साइज़ मज़ीद बड़ा नहीं हो रहा, सो वहाँ पर आपकी जो सेल की रिपेयरिंग है, अगर आपको लेट से कोई इंजरी हो चुकी है, चोट लग चुकी है, तो आप देख पा रहे हैं उस चोट वाली जगह पर दोबारा से सेम सेल्स रीअपियर होते हैं और वो चोट वाला जो ज़ख़म है वो वाला एरिया भर जाता है। सो उसमें mitosis यानी सेल डिवाइड होते हैं, जो सेल डिस्ट्रॉय हुए हैं वो दोबारा से बनते रहते हैं mitosis के प्रोसेस से और हीलिंग का प्रोसेस होता है, राइट। और इसके अलावा अगर आप अपनी स्किन के सेल्स को देख लें तो एपिथेलियल सेल्स कंटिन्यूसली नए बनते रहते हैं, क्योंकि ऊपर वाले सेल्स जो हैं वो रफ़ हो जाते हैं विद टाइम और वो डेड होके गिर जाते हैं, न्यू सेल्स बनते रहते हैं mitosis के प्रोसेस से। आपकी इंटरनल लाइनिंग जैसे इंटेस्टिनल लाइनिंग है, इसके सेल्स कंटिन्यूसली नए बनते रहते हैं, माउथ के अंदर सेल्स बनते रहते हैं। तो डिफरेंट सेल रिपेयरिंग का फंक्शन mitosis की मदद से आपकी बॉडी के अंदर थ्रू आउट द लाइफ होता रहता है। और अगर हम प्लांट्स की बात करें तो वहाँ पर हमें एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन भी देखने को मिलती है। जैसे सम टाइम कोई बडिंग का प्रोसेस हुआ है और वो बड गिर कर ज़मीन पे गिरा है, वहाँ पर वो पूरा प्लांट बन चुका है mitosis के प्रोसेस। और बाकी भी प्लांट के अंदर एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन जितनी भी है उसमें ज़्यादा mitosis का रोल होता है। और फिर हम कुछ यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म अमीबा को देख लें तो एक सेल अमीबा क्या कर रहा है, एक सेल से दो सेल में जो डिवाइड हो रहा है, बेसिकली वो कॉन्सेप्ट क्या है, वो mitosis ही हो रही होती है, ठीक है। सो, वो होती क्या है, एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन, यानी अमीबा अपनी नंबरिंग इंक्रीज़ कर रहा है बट mitosis के ज़रिए कर रहा है, तो ये एक टाइप की एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन आ जाती है। सो, ये कुछ डिफरेंट यूजेस मैंने आपको या इंपॉर्टेंस बता दी mitosis की, ता, ताकि आपका एक इंटरेस्ट बिल्ड हो जाए कि mitosis के यूजेस क्या हैं। ओके, अब हम mitosis के प्रोसेस की तरफ चलते हैं। जैसे कि मैंने आपको बताया था कि mitosis के चार फेजेस होते हैं, जिसमें एक Prophase, दूसरा Metaphase, तीसरा Anaphase, चौथा टीलोफेज एंड then cytokinesis आ जाता है। सो, सबसे पहला जो फेज है mitosis का Prophase, उसे स्टडी करते हैं। So let's say this phase is prophase, number one phase क्या है, Prophase है, Prophase. ओके, सो अगर आपको याद हो मैंने आपको बताया था interphase के बारे में, यानी कि सेल पहले interphase से गुजरता है फिर mitosis की तरफ चलता है। सो interphase का एक फेज़ होता है जिसे S फेज़ या synthesis phase कहा जाता है, जिसमें क्रोमोसोम या डीएनए की जो क्वांटिटी है वो डबल हो जाती है। क्रोमोसोम की बात नहीं कर रहा, डीएनए की क्वांटिटी डबल हो जाती है, यानी डीएनए रेप्लिकेशन देखने को मिलती है। मैं एग्जांपल के, के लिए आपको बता देता हूँ, यानी सेल के अंदर जो क्रोमोसोम है वो क्रोमाटिन की फॉर्म में पड़ा होता है, यानी थ्रेड लाइक फॉर्म में पड़ा होता है, उलझे हुए धागे की तरह, ये थ्रेड की तरह पड़ा होता है, ठीक है। सो S फेज के अंदर हुआ क्या कि लेट्स से ये एक क्रोमोसोम का ये डीएनए था, सो इसका डीएनए रेप्लिकेट कर कर गया और ये सेंट्रोमेयर के साथ फिर भी अटैच ही है। सो ये क्रोमोसोम एक ही है, इसका डीएनए डबल हो चुका है और ये जो आपस में दो बाजू बने हैं इन्हें सिस्टर क्रोमेटिड्स कहा जाता है, बिकॉज ये आइडेंटिकल डीएनए बना है इसके अकॉर्डिंग, राइट। और ये बनना इसलिए ज़रूरी है कि जब न्यूक्लियस की डिवीजन हो रही हो तो एक हिस्सा एक सेल में चला जाए, दूसरा हिस्सा दूसरे सेल में चला जाए और क्रोमोसोम नंबर मेंटेन रहे। क्लियर हो गया? सो इस तरीके से क्रोमोसोम सॉरी डीएनए की रेप्लिकेशन होती है interphase के अंदर, बट ये डीएनए विजिबल नहीं होता। ये डीएनए विजिबल आपको mitosis के प्रोसेस के अंदर देखने को मिलता है, जिसमें Prophase के अंदर ये डीएनए कंडेंस होना शुरू हो जाता है। सो Prophase के अंदर जो इवेंट्स होते हैं, यहाँ पर मैंने लिख भी रखे हैं, इन्हें फिर डायग्रामेटिकली देखते हैं। सबसे पहला इवेंट देखते हैं कि Prophase के अंदर न्यूक्लियर मेम्ब्रेन जो है ये डिसअपियर होना शुरू हो जाती है। Let's say ये एक सेल है, ठीक है, ये साइटोप्लाज्म आ गया और सेल के अंदर न्यूक्लियस होता है। न्यूक्लियस काफ़ी मैंने बड़ा ड्रा कर रखा है क्योंकि mitosis में न्यूक्लियस की डिवीजन है, तो न्यूक्लियस पर हमारा फोकस होगा। सो ये न्यूक्लियर मेम्ब्रेन आ गई। सो पहला स्टेप क्या होगा Prophase के अंदर, न्यूक्लियस मेम्ब्रेन डिसइंटीग्रेट हो जाएगी, डिसअपियर होना शुरू हो जाएगी। सो बेसिकली होता यह है कि ये न्यूक्लियस मेम्ब्रेन वेजिकल की फॉर्म में बढ़ जाती है और ये वेजिकल साइटोप्लाज्म के अंदर फैल जाते हैं और न्यूक्लियस मेम्ब्रेन हमें ऐसा लगता है गायब हो चुकी है। बेसिकली ये वेजिकल इधर ही होते हैं क्योंकि जब दोबारा न्यूक्लियर मेम्ब्रेन ने बनना है ये वेजिकल दोबारा से ऑर्गेनाइज होकर न्यूक्लियर मेम्ब्रेन बना देते हैं। सो न्यूक्लियर मेम्ब्रेन क्या हो रहा है, डिसअपियर हो रही है, डिसइंटीग्रेट हो रही है। क्लियर हो गया पहला पॉइंट। दूसरा पॉइंट, न्यूक्लियोलस डिसअपियर हो जाता है, यानी यहाँ पर आप जानते हैं न्यूक्लियस के अंदर न्यूक्लियोलस एक स्ट्रक्चर मौजूद होती है जो कि राइबोसोम की असेंबली करवा रही होती है। ये न्यूक्लियोलस डिसअपियर हो जाता है क्योंकि इसका काम नहीं है Cell Division के अंदर, राइट। सो न्यूक्लियोलस डिसअपियर हो जाता है। तीसरा पॉइंट ये है, centriole moves to opposite pole and aster shape appear. आप जानते हैं, जैसा मैंने आपको बताया था कि सेंट्रियोल्स मौजूद होते हैं, ठीक है, जो कि डुप्लीकेट ऑलरेडी हो चुके थे कौन से स्टेप के अंदर, राइट, S फेज़ के अंदर, interphase के एस फेज़ के अंदर। और ये जैसे ही डुप्लीकेट हुए थे, अब ये Prophase के अंदर ये अपोजिट पोल की तरफ मूव करने लग गए हैं, ठीक है, यानी सेंट्रियोल का एक पेयर इधर रह जाएगा, दूसरा पेयर इधर। सो मैं I think ऐसे ड्रा करता हूँ, ठीक है, अपोजिट पोल ये वाले बनाता हूँ, ये वाले नहीं बनाता, ठीक है। सो let's say ये वाला सेंट्रियोल का जो पेयर है ये यहाँ पर रह चुका है Prophase के अंदर, और दूसरा सेंट्रियोल का पेयर यहाँ पर आ चुका है, ठीक है, ये अपोजिट आ चुके हैं। सो सेंट्रियोल अपोजिट पोल पर मूव कर चुके हैं। और दूसरी बात मैंने लिखी है कि एस्टर शेप अपीयर हो रही है। एस्टर शेप का मतलब क्या है कि सेंट्रियोल जिस रीजन में मौजूद हैं इस रीजन को सेंट्रोसोम कहा जाता है, राइट। सो सेंट्रोसोम में कुछ प्रोटीन्स यानी माइक्रोट्यूब्यूल्स मौजूद होते हैं जो कि ऑर्गेनाइज होकर स्पिंडल फाइबर की शक्ल अख्तियार कर देते हैं, यानी इस एरिया से कुछ स्पिंडल फाइबर्स निकलना शुरू हो जाते हैं और ये स्पिंडल फाइबर्स जब निकलते हैं तो स्टार शेप अपीयरेंस आती है, राइट। सो जब ये स्टार शेप अपीयरेंस आएगी तो स्टार एस्टर वहाँ से निकला है, सो एस्टर एक लुक, एस्टर शेप अपीयरेंस आ रही होती है, सो स्टार शेप लुक आ रही होती है जिसे एस्टर कहा जाता है, राइट। सो फोर्थ पॉइंट आ जाता है Prophase के अंदर, chromatin condense and form chromosome. मैंने आपको बताया क्रोमेटिन की फॉर्म में डीएनए मौजूद होता है सेल के अंदर। सो ये क्रोमेटिन कंडेंस होगा यानी जुड़ना शुरू हो जाएगा आपस में, क्लोज होना शुरू हो जाएगा। सो इस प्रोसेस को कंडेंसेशन बोलेंगे। सो कंडेंस होने के बाद ये क्रोमोसोम की शक्ल में न्यूक्लियस के अंदर हमें दिखाई देने लग जाएगा। सो यहाँ पर मैं ड्रा कर लेता हूँ लेट से दो क्रोमोसोम हम यहाँ पर ड्रा करते हैं जिनका सिनारियो हम स्टडी करेंगे। वैसे ह्यूमन की बात करें तो 46 क्रोमोसोम होते हैं, राइट। सो दो क्रोमोसोम यहाँ पर मैं ड्रा करने लगा। सो क्रोमोसोम जब कंडेंस होगा तो उसकी शक्ल कुछ इस टाइप की नज़र आएगी, ठीक है। एक क्रोमोसोम ये आ गया और दूसरा क्रोमोसोम ये आ गया। क्लियर हो गया। सो क्रोमोसोम कंडेंस होके नज़र आना शुरू हो चुका है। ये चार स्टेप्स होते हैं Prophase के अंदर। मैं आपको रिवाइज कर लेता हूँ। न्यूक्लियर मेम्ब्रेन जो है वो डिसअपियर होना शुरू हो जाती है, न्यूक्लियोलस भी ख़त्म हो जाता है, डिसअपियर हो जाता है, और सेंट्रियोल जो हैं वो अपोजिट पोल की तरफ मूव करते हैं, यानी सेंट्रियोल डुप्लीकेट होने के बाद अपोजिट पोल की तरफ मूव करते हैं। एक सेंट्रियोल का पेयर इधर रह गया, एक इधर रह गया, ठीक है, अपोजिट पोल में आ चुके हैं। और इसका बेनिफिट होता है Metaphase में हम देखेंगे। और इसके बाद जो क्रोमोसोम थे वो कंडेंस होकर नज़र आना शुरू हो चुके हैं। सो ये Prophase के अंदर कुछ इवेंट्स हैं जो परफॉर्म हो रहे होते हैं। अब हम चलते हैं नेक्स्ट फेज़ की तरफ जिसे Metaphase कहा जाता है। So this is second phase, जिसे क्या कहा जाता है, Metaphase. Metaphase इसे इसलिए कहा जाता है कि इसके अंदर Metaphase प्लेट देखने को मिलती है, यानी एक सेंटर में क्रोमोसोम की अलाइनमेंट देखने को मिलती है। So nuclear membrane completely disappear हो चुका है, ठीक है, न्यूक्लियोलस डिसअपियर हो चुका है, और ये जो सेंट्रियोल, सेंट्रियोल्स हैं ये बिल्कुल अपोजिट पोल के तरफ मूव कर गए हैं। सो यहाँ पर मैं सेंट्रियोल्स को बना देता हूँ। सेंट्रियोल्स बिल्कुल अपोजिट आ चुके हैं एक दूसरे के। क्लियर हो गया। और क्रोमोसोम फुली कंडेंस हो चुका है, यानी अगर आपने क्रोमोसोम को देखना है सेल के अंदर तो Metaphase बेस्ट टाइम है जिस दौरान आप माइक्रोस्कोप की मदद से आप क्रोमोसोम को देख सकते हैं, क्योंकि फुली कंडेंस्ड फॉर्म में पड़ा होता है क्रोमोसोम। सो यहाँ पर क्रोमोसोम एक Metaphase प्लेट बना देता है, राइट। सो Metaphase प्लेट का मतलब क्या है कि एक अलाइनमेंट में आ जाता है क्रोमोसोम। सो अलाइनमेंट में मैं ड्रा करके आपको बताता हूँ। लेट से ये क्रोमोसोम ऐसे आ चुका है, एक क्रोमोसोम ऐसे आ चुका है, ठीक है, दूसरा क्रोमोसोम भी बिल्कुल इसकी अलाइनमेंट में आ चुका है। ज़रा सा मैं नीचे ड्रा कर देता हूँ, ये दूसरा क्रोमोसोम आ गया। सो आप देख पा रहे हैं कि सेंटर में ये क्रोमोसोम अलाइन हो चुके हैं। सो इस अलाइनमेंट को Metaphase प्लेट कहा जाता है। और ये अलाइनमेंट कैसे बनती है? ये अलाइनमेंट बनती है with the help of spindle fibre. So spindle fibres क्या करते हैं, क्रोमोसोम को सेंटर से पकड़ लेते हैं। सेंटर वाला रीजन क्रोमोसोम का क्या कहलाता है, सेंट्रोमियर। सेंट्रोमियर के ऊपर कुछ प्रोटीन मौजूद होती हैं जिन्हें काइनेटोकोर कहा जाता है, जो स्पिंडल फाइबर के साथ कनेक्ट हो जाती हैं। सो यहाँ से स्पिंडल फाइबर जो निकली हैं वो इस तरीके से काइनेटोकोर के साथ अटैच होकर सेंटर से क्रोमोसोम को पकड़ लेंगी। क्लियर हो रही है ये बात? दोनों साइड से, यानी दोनों सेंट्रोसोम वाले रीजन से जो स्पिंडल फाइबर्स निकली हैं वो यहाँ सेंटर से क्रोमोसोम को पकड़ लेंगी।
ये काफ़ी सारी निकलती हैं, यहाँ पर मैं सारी ड्रा नहीं कर सकता, ठीक है। सो इस तरीके से जब स्पिंडल फाइबर ने क्रोमोसोम को सेंटर से पकड़ लिया तो दोनों ने एक दूसरे, दोनों तरफ से पुल फोर्स लगी है, खींच रही हैं क्रोमोसोम को, तो क्रोमोसोम सेंटर में आके लाइन हो चुका है और Metaphase प्लेट बन चुकी है। सो Metaphase के अंदर कौन कौन से इवेंट आकर हो रहे हैं? एक तो क्रोमोसोम फुली कंडेंस होकर क्लियरली विजिबल हो जाता है, दूसरा स्पिंडल फाइबर्स जो हैं वो आकर क्रोमोसोम को सेंटर से पकड़ लेती हैं, सेंटर में काइनेटोकोर प्रोटीन होती है जहाँ से पकड़ती हैं, ये मैं अभी आपको बताने वाला हूँ, और Metaphase प्लेट जिसकी वजह से बन जाती है। सो क्रोमोसोम की तरफ ज़रा डिटेल में आते हैं। लेट्स से ये मैंने क्रोमोसोम ड्रा कर रखा है जिसके दो क्रोमेटिड्स हैं, सिस्टर क्रोमेटिड्स क्रोमेटिड्स जो कहलाते हैं। ये जो सेंटर वाला पोर्शन है इसे सेंट्रोमेयर कहा जाता है, और मैंने आपको बताया सेंट्रोमेयर के ऊपर कुछ प्रोटीन्स मौजूद होती हैं जिन्हें काइनेटोकोर कहा जाता है। सो ये जो रेड कलर में मैंने प्रोटीन ड्रा कर रखी है इसे काइनेटोकोर कहा जाता है। काइनेटोकोर की ये खूबी है कि ये काइनेटोकोर प्रोटीन अपने साथ अटैच कर देती है स्पिंडल फाइबर्स को। सो एक साइड से स्पिंडल फाइबर काइनेटोकोर के साथ अटैच हैं, यानी यहाँ पर रेड कलर की प्रोटीन है जिसके साथ ये अटैच हैं, और दूसरी साइड से ये सेंट्रोसोम के साथ या सेंट्रियोल के साथ दूसरी साइड पर अटैच हैं, राइट। सो स्पिंडल फाइबर। और इसके अलावा क्रोमोसोम के जो दो बाजू हैं वो आपस में एक और प्रोटीन की मदद से अटैच होते हैं जिसे कोहेसन प्रोटीन कहा जाता है। तो आप जब भी हम क्रोमोसोम ड्रा करते हैं, मैं आपको <laughs> एग्जांपल बता देता हूँ कि जब भी हम क्रोमोसोम ड्रा करते हैं हम ऐसे नहीं करते कि क्रोमोसोम का एक बाजू इधर है, दूसरा इधर है, तीसरा इधर है, ऐसा क्रोमोसोम आपने नहीं देखा होगा। जब भी हम क्रोमोसोम ड्रा करते हैं तो हम ऐसा ड्रा करते हैं, यानी इसके दोनों बाजू एक दूसरे के करीब होते हैं। उसकी वजह ये होती है कि ये दोनों बाजू आपस में ज्वाइन हुए होते हैं, जुड़े होते हैं with the help of cohesin protein, right. So ये कोहेसन प्रोटीन इनको आपस में जोड़े रखती है। सो अगर हमने क्रोमोसोम को सेपरेट करवाना है तो इस कोहेसन प्रोटीन की ब्रेकडाउन करनी पड़ेगी ताकि क्रोमोसोम के दोनों बाजू सेपरेट हो जाएं और अपोजिट, अपोजिट पोल में मूव कर सकें, राइट। सो ये कॉन्सेप्ट आपने लेना है क्योंकि ये आगे Anaphase में यूज़ होगा। सो थर्ड फेज़ जो है हमारे पास वो आ जाता है Anaphase, ठीक है। यहाँ पर मैं लिख लेता हूँ this is third phase, anaphase. Clear हो गया। अब Anaphase के अंदर जो इवेंट्स होते हैं वो मैं आपको बताता हूँ। सबसे पहले तो आपने ये नोट करना है कि Anaphase के अंदर जो सेंट्रोमेयर है वो स्प्लिट हो जाएगा with the force of spindle fibre, यानी स्पिंडल फाइबर chromosomes को खींच रहे हैं अपोजिट पोल की तरफ। सो इस मद इस जब पुल फोर्स लगती है तो एक एंजाइम होता है जिसे सेपरेज एंजाइम कहा जाता है। उसका काम क्या होता है, इस कोहेसन प्रोटीन को तोड़ना। सो यहाँ पर कोहेसन प्रोटीन की ब्रेक डाउन करने का काम किसका है, सेपरेज एंजाइम का है।
सेपरेज एंजाइम क्या करता है, ब्रेक डाउन करता है इस कोहेसन प्रोटीन की। और ये कोहेसन प्रोटीन जब टूट जाती है तो अब सेंट्रोमेयर से क्रोमोसोम अलग हो सकता है, राइट। सो सेपरेज प्रोटीन और स्पिंडल फाइबर की फोर्स से क्रोमोसोम अपार्ट हो जाते हैं, अलग हो जाते हैं, राइट। और क्रोमोसोम अपोजिट पोल की तरफ मूव करना शुरू कर देते हैं। सो यहाँ पर जो सिनेरियो है वो मैं ड्रा कर देता हूँ। ये हमारे पास सेंट्रियोल्स के पेयर आ गया, ठीक है, और सेंटर में क्या था, क्रोमोसोम था जो अरेंज हुआ हुआ था। तो यहाँ पर मैं इसे सेपरेट करवा देता हूँ, सॉरी ये एक आ गया, ये दूसरा आ गया, ये यहाँ पर दूसरा आ गया। सो इसके सेंट्रोमेयर को थोड़ा मैं विजिबल बनाने के लिए रेड कलर से ड्रा कर देता हूँ, ठीक है। सो हुआ क्या कि स्पिंडल फो-, स्पिंडल फाइबर ने फोर्स लगाई, राइट, स्पिंडल फाइबर्स ने फोर्स लगाई, उस फोर्स का एक स्टिमुलस मिला जिससे सेपरेज एंजाइम एक्टिवेट हो गया, राइट। सेपरेज एंजाइम जैसे ही एक्टिवेट हुआ तो सेपरेज एंजाइम ने कोहेसन प्रोटीन को तोड़ा और ये जो क्रोमोसोम है ये स्प्लिट करके और अब ये क्रोमोसोम मूव करेंगे टुवर्ड्स अपोजिट पोल। सो यहाँ पर ये मैकेनिज्म Anaphase में यहीं तक होता है। सो, अब ये जो क्रोमोसोम है ये अपोजिट पोल की तरफ मूव करना शुरू करेंगे और उसमें आपको मैं एक कॉन्सेप्ट दे दूं कि अपोजिट पोल में ये जो स्पिंडल फाइबर्स हैं ये शॉर्ट होती जाएंगी, यानी खींचते जैसे रस्सी को कोई खींचता नहीं है, बट ये जो खींचने वाला प्रोसेस है ये ऐसे नहीं होता। ये ऐसे होता है कि सेंट्रो, सेंट्रोमेयर सॉरी सेंट्रोसोम वाला जो रीजन है वहाँ पर क्या होता है कि माइक्रोट्यूब्यूल्स, क्योंकि स्पिंडल फाइबर माइक्रोट्यूब्यूल से मिलकर बनी हुई हैं, माइक्रोट्यूब्यूल्स की ब्रेकडाउन होती रहती है, सब यूनिट टूटते रहते हैं और स्पिंडल फाइबर शॉर्ट होते रहते हैं। शॉर्ट होते होते ये स्पिंडल फाइबर क्रोमोसोम को अपोजिट पोल की तरफ खींच देते हैं। सो Anaphase के बाद जो लास्ट फेज आ जाता है वो आ जाता है टीलोफेज। सो यहाँ पर मैं लिख लेता हूँ फोर्थ फेज कौन सा है, टीलोफेज। टीलोफेज में क्या हो रहा है कि कंप्लीटली जो chromosomes हैं कंप्लीट अपोजिट पोल की तरफ ये कंप्लीटली मूव कर चुके हैं, ठीक है। सो यहाँ पर मैं अगेन से वो सिनेरियो क्रिएट करता हूँ और मैं आपको बताता हूँ कि जो chromosomes हैं वो कम्प्लीटली मूव कर चुके हैं अपोजिट पोल की तरफ, जब पुल फोर्स लगती है ना तो बाजू इस तरीके से हो जाते हैं, यानी सेंट्रोमेयर सेंट्रियोल की तरफ ज़्यादा हो जाते हैं और बाजू थोड़े से दूर हो जाते हैं। सो यहाँ पर इस तरीके से अपीयरेंस आ जाती है। सो कम्प्लीटली स्पिंडल फाइबर की पुल फोर्स की वजह से जो क्रोमोसोम है अपोजिट पोल की तरफ मूव कर गए हैं। अब होता क्या है कि ये अपोजिट पोल की तरफ मूव कर चुके हैं। अब स्पिंडल फाइबर डिसइंटीग्रेट होना शुरू हो जाते हैं और न्यूक्लियर मेम्ब्रेन दोबारा से अपीयर होना शुरू हो जाती है, यानी जो न्यूक्लियर मेम्ब्रेन मौजूद थी वो दोबारा से अपीयर होना शुरू हो जाती है और न्यूक्लियस के अंदर ये क्रोमोसोम इनक्लोज होना शुरू हो जाते हैं। क्लियर हो गया। और दोबारा से न्यूक्लियोलस अपीयर होना शुरू हो जाता है और बाकी ऑर्गेनेलीज फंक्शनल होना शुरू हो जाते हैं। सो ये टीलोफेज कंप्लीट हो जाता है। सो कम्प्लीटली न्यूक्लियस बन जाता है। जैसे ही न्यूक्लियस कंप्लीट तरीके से बन जाता है फिर क्या होता है, फिर होता ये है कि नेक्स्ट स्टेप आ जाता है जिसे साइटोकाइनेसिस बोलते हैं। साइटोकाइनेसिस याद रखिए जो mitosis का प्रोसेस है इसे कैरियोकाइनेसिस भी कहा जाता है। सो यहाँ पर मैं लिख लेता हूँ कैरियोकाइनेसिस। कैरियोकाइनेसिस का मतलब क्या होता है, न्यूक्लियस की division. सो कैरियोकाइनेसिस का प्रोसेस जैसे ही कंप्लीट होता है सेल के अंदर साइटोप्लाज्म की डिवीजन का प्रोसेस शुरू हो जाता है। अब हुआ क्या कि यहाँ पर एक न्यूक्लियस कंप्लीट तरीके से बन चुका है, दूसरा न्यूक्लियस भी कंप्लीट तरीके से बन चुका है और दोनों न्यूक्लियस के अंदर क्रोमोसोम आ चुके हैं। ठीक है, क्रोमोसोम यहाँ पर मौजूद हैं। तो अब होता यह है कि साइटोप्लाज्म के दरमियान में एक्टिन प्रोटीन, याद रखिए जिन्हें माइक्रोफिलामेंट भी कहा जाता है, एक्टिन प्रोटीन बनना शुरू हो जाती हैं और ये एक्टिन प्रोटीन सेंटर से मतलब इस तरीके से बनती हैं कि ये ऐसे दबाना शुरू कर देती हैं सेल को सेंटर से, साइटोप्लाज्म को सेंटर से खींचना शुरू कर देती हैं। ठीक है, जैसे ये, जैसे आप एक बैलून के ऊपर रबर बैंड लपेट देते हैं ना, उसी तरीके से बैलून दो हिस्सों में सेपरेट होता हुआ हमें नज़र आता है। सो इसी तरीके से सेल को ये एक्टिन प्रोटीन ऐसे दरमियान से दबाना शुरू कर देती हैं, एक फरो अपीयरेंस आ जाती है और करते करते पॉप आउट होकर दो सेल अलग हो जाते हैं। क्लियर हो गया। सो एक सेल से दो सेल बन जाते हैं। Cell divides into two, cell divides into two.
सेल दो में तकसीम हो जाता है और यहाँ पर mitosis का प्रोसेस कंप्लीट हो जाता है। बेसिकली mitosis का प्रोसेस टीलोफेज पर कंप्लीट हो जाता है। नेक्स्ट फेज़ जो आ जाता है वो साइटोकाइनेसिस अलग एक फेज़ होता है, सो जिसकी मदद से सेल कम्प्लीटली दो में डिवाइड हो जाता है। और आपने देखा कि सेल के अंदर जो क्रोमोसोम नंबर है वो सेम रहा है, ठीक है। सो यानी सेल से पहले जो क्रोमोसोम नंबर सेल के अंदर मौजूद था वो भी इसी फॉर्म में मौजूद था, ठीक है, इसी फॉर्म में मौजूद था। हुआ क्या था कि एस फेज़ के अंदर उसकी डीएनए की जो है वो रेप्लिकेशन हुई थी और दूसरा बाजू बन चुका था जिसे हमने सिस्टर क्रोमेटिन कहा था। सो शुरू में ऐसा था और बाद में सिस्टर क्रोमेटिन बना था, फिर दोबारा से जब सेपरेट हुआ तो हर सेल के अंदर उसी तरीके से क्रोमोसोम की नंबरिंग आ चुकी है। Mitosis को हमने डिटेल से समझ लिया है, अब हम meiosis को समझते हैं। याद रखिए meiosis का जो मैकेनिज्म है वो स्पेशल टाइप के सेल्स में होता है और meiosis के मैकेनिज्म से जो सेल्स बनते हैं उन्हें हम Gamete cells भी बोलते हैं। सो, हमारी बॉडी के अंदर जो ज़्यादा सेल्स हैं उनमें mitosis का मैकेनिज्म होता है, बट कुछ स्पेशल सेल्स हैं जिनमें meiosis का मैकेनिज्म देखने को मिलता है। वो कौन से सेल्स हैं अभी मैं आपको बताने वाला हूँ। बट उससे पहले meiosis को समझने के लिए हमें क्रोमोसोम का एक कॉन्सेप्ट समझना बहुत ज़रूरी है। आप जानते हैं ह्यूमंस के केस में chromosomes कितने होते हैं हमारी बॉडी के अंदर? एक सेल में कितने chromosomes हैं? 46 क्रोमोसोम। और ये chromosomes पेयर की फॉर्म में मौजूद होते हैं, राइट। और उस पेयर ऑफ क्रोमोसोम को होमोलोगस पेयर कहा जाता है। होमोलोगस इसलिए कहा जाता है वो कि उस क्रोमोसोम के अंदर जो इंफॉर्मेशन है किसी भी चीज़ की प्रोडक्शन के लिए, किसी भी चीज़ की सिंथेसिस के लिए, वो इंफॉर्मेशन सेम होती है, ठीक है। यानी सेम क्रोमोसोम होते हैं, दो दो की फॉर्म में हमारी बॉडी के अंदर जितने भी chromosomes हैं वो जोड़ी पेयर के फॉर्म में मौजूद होते हैं, यानी डिप्लॉयड फॉर्म में होते हैं। सो 46 टोटल chromosomes हैं। सो उसका हाफ जो होगा उसे हम हैप्लॉइड बोलेंगे, 23 रह जाएंगे। क्लियर हो गया। अब ये जो पेयर है इसका कंसेप्ट थोड़ा डीपली समझते हैं। मैंने आपको बताया हमारी बॉडी के अंदर जितने भी chromosomes हैं वो पेयर की फॉर्म में होते हैं। लेट्स से ये एक क्रोमोसोम है। आप जानते हैं कि chromosomes की स्ट्रक्चर भी थोड़ी बहुत डिफरेंट होती हैं, उस पर डिटेल में बात की किसी लेक्चर में आएंगे। लेट्स से ये एक क्रोमोसोम है तो इसी की तरह का एक और क्रोमोसोम भी सेल में मौजूद होगा, ठीक है। हो सकता है ये स्ट्रक्चर बिल्कुल सिमिलर ना बने, बट बिल्कुल इसी की तरह का एक और क्रोमोसोम भी मौजूद होगा। और इन chromosomes पर जो जीन्स होंगे वो सेम फंक्शंस को, क्वालिटीज़ को कंट्रोल करने वाले जीन्स होंगे। आल्दो उन जीन्स के अंदर जो फ्लेवर्स हैं वो डिफरेंट हो सकते हैं। फॉर एग्जांपल सिंपली मैं आपको बताता हूँ कि इस क्रोमोसोम के ऊपर लेट से इस रीजन में एक जीन मौजूद है और इस क्रोमोसोम पर भी, क्योंकि ये इसका पेयर है होमोलोगस, इस पर भी सेम जगह पर वो जीन मौजूद होगा। बट हो सकता है कि ये वाला जो जीन है लेट्स से ये जीन आई कलर को कंट्रोल कर रहे हैं, सो, इसका फ्लेवर डिफरेंट हो सकता है, यानी कि ये जो जीन है ये भी आई कलर को कंट्रोल कर रहा है, ये जीन ये भी आई कलर को कंट्रोल कर रहा है, बट हो सकता है कि ये वाला जीन डोमिनेंट है और ये आई कलर ब्लैक के लिए रिस्पॉन्सिबल है और इस जीन के अंदर जो इन्फॉर्मेशन है वो ब्लू आई कलर के लिए इंफॉर्मेशन है। तो हम कहते हैं कि जो बेबी पैदा होगा उसमें जो आई कलर शो होगा वो ब्लैक शो होगा, बट आप देख पा रहे हैं कि जीन सेम जगह पर मौजूद है, दोनों क्रोमोसोम के सेम क्वालिटी को कंट्रोल कर रहा है, बट उसके फ्लेवर डिफरेंट हो सकते हैं, यानी कलर कॉम्बिनेशंस डिफरेंट हो सकते हैं, ब्लू ग्रीन ब्लैक डिफरेंट हो सकते हैं, ठीक है। सो आपने पहला कंसेप्ट तो ये लेना है कि क्रोमोसोम हमेशा हमारी बॉडी के अंदर पेयर की फॉर्म में मौजूद होते हैं और वो जो पेयर होता है उसे होमोलोगस पेयर कहा जाता है। और मैंने आपको बताया कि क्रोमोसोम की शेप्स भी डिफरेंट होती हैं। सो मज़ीद इस कॉन्सेप्ट को डिटेल से आपको समझाने के लिए मैं एक और एग्जांपल आपको दे देता हूँ। लेट्स से एक क्रोमोसोम है, उसकी शेप ऐसी है, ठीक है, सब मेटासेंट्रिक हम इस शेप को बोल सकते हैं कि यानी कुछ ऊपर वाले बाजू बहुत छोटे हैं और नीचे वाले दोनों बाजू लंबे हैं, ठीक है। अब आप देख पा रहे हैं यानी कि एक क्रोमोसोम ये आ गया तो इसी का पेयर इसी के तरह का एक और क्रोमोसोम भी होगा। सो क्रोमोसोम हमेशा पेयर में होंगे। अब ज़ाहिर बात है ये जो क्रोमोसोम दो बाजू वाला क्रोमोसोम होता है इसमें एक बाजू एग्जैक्ट कॉपी होती है दूसरे बाजू की। सो इसका मतलब ये है यहाँ पर जिस जीन की इंफॉर्मेशन है वो यहाँ पर भी होगी और यहाँ पर जिस जीन की इंफॉर्मेशन है वो यहाँ पर भी होगी। सो इस तरीके से सेम पैटर्न में या सेम जगह पर सेम लोकस पर हमें सेम क्वालिटी को कंट्रोल करने वाला जीन मिलेगा, बट उसके फ्लेवर्स डिफरेंट हो सकते हैं। सो ये कॉन्सेप्ट आपने लाजमी समझना है। क्लियर हो गया? अब इसका क्या मतलब है? इसका मतलब ये है कि हमारी बॉडी के अंदर जो chromosomes आते हैं, आप जानते हैं वो रिप्रोडक्शन का जब प्रोसेस होता है, फर्टिलाइजेशन होती है, सो फर्टिलाइजेशन के नतीजे में होता क्या है कि एक सेल मेल से आता है जिसे स्पर्म सेल बोलते हैं, एक सेल फीमेल से आता है जिसे एग सेल बोलते हैं। इन दोनों का न्यूक्लियस आपस में फ्यूज़ कर जाता है। सो इसका मतलब ये है कि एक क्रोमोसोम मेल पेरेंट से आया, एक क्रोमोसोम फीमेल पेरेंट से आया, फ्यूज़ किया, जाइगोट बना। अब उसके बाद वो जाइगोट जो कि 46 नंबर ऑफ क्रोमोसोम का है वो आगे डुप्लीकेट होगा by the process of mitosis, ठीक है, वहाँ से आगे mitosis चलेगा। सो सिंपली मैंने आपको ये डायग्रामेटिकली ये बात समझानी है कि लेट्स से ये जो स्पर्म सेल है ये मेल के अंदर होता है, ठीक है, और इसमें क्रोमोसोम नंबर कितने होते हैं, 23, हैप्लॉइड फॉर्म में chromosomes होते हैं, ठीक है। और ये लेट्स से फीमेल सेल है, एग है, और इसमें क्रोमोसोम नंबर कितने होंगे, 23, राइट। अब एग और स्पर्म आपस में मिलेगा, जाइगोट बनेगा जिसमें क्रोमोसोम नंबर 46 हो जाएगा। ये एक जाइगोट आ गया। अब ये जो डेवलप होगा ये mitosis के प्रोसेस से पूरा बेबी बन जाएगा। क्लियर हो गया? ओके। अब हमारा, हमारी जो कंसंट्रेशन है वो होगी स्पर्म एंड एग सेल पर। आपने देखा कि स्पर्म सेल के अंदर क्रोमोसोम नंबर हाफ है, एग सेल के अंदर भी क्रोमोसोम नंबर हाफ है। तो स्पर्म और एग के अंदर ऐसा क्या हो रहा है, यानी ये कैसे बन रहे हैं कि इनके अंदर जो क्रोमोसोम नंबर है वो हाफ रह जाता है। सो मेन बेसिक कॉन्सेप्ट हमारा यही है कि आज हम meiosis को समझने वाले हैं जिसमें स्पर्म्स और एग की प्रोडक्शन होती है, और इनके लिए मैं गैमीट का वर्ड भी यूज़ करूँगा, ये भी आपने जहन में रख लेने हैं। गैमीट का जब मैं वर्ड यूज़ करूँगा यानी उससे मुराद होगी स्पर्म एंड एग, ठीक है। सो जो गैमीट की प्रोडक्शन होती है वो by the process of meiosis होती है, यानी meiosis का काम ही ये होता है कि ऐसे सेल प्रोड्यूस करना जिनमें क्रोमोसोम नंबर हाफ रह जाए। क्लियर हो गया? ओके, सो होपफुली अभी तक आपको कंसेप्ट क्लियर हो गया होगा। अब जैसा कि मैंने शुरू में आपको बताया कि meiosis का प्रोसेस बड़ा स्पेसिफिकली कुछ स्पेशल सेल्स के अंदर होता है, और उन स्पेशल सेल्स के अंदर जब वो प्रोसेस होता है जिसमें जिसके नतीजे में गैमीट्स बनते हैं, स्पर्म एंड एग बनते हैं, तो वो स्पर्म्स एंड एग के अंदर क्रोमोसोम नंबर हाफ रह जाता है, ठीक है। और ये बहुत ज़रूरी होता है, ये इंपॉर्टेंस में भी स्टडी करेंगे। सो मैं आपको सिंपली बता देता हूँ कि कौन से सेल्स के अंदर ये मैकेनिज्म और होता है। अगर हम मेल्स की टेस्टिस की बात करें, यानी जो मेल्स होते हैं उनके अंदर रिप्रोडक्टिव स्ट्रक्चर्स में एक टेस्टी भी होती है, स्ट्रक्चर आपको पता ही है, ठीक है। टेस्टिस के अंदर कुछ स्पेशल टाइप के सेल्स मौजूद होते हैं जिन्हें स्पर्मेटोगोनियम कहा जाता है। This is singular, spermatogonia plural, ठीक है, ये वर्ड आप यूज़ कर सकते हैं। सो स्पर्मेटोगोनियम के अंदर meiosis का प्रोसेस होगा, ठीक है, और meiosis के प्रोसेस से प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट बनेगा, फिर सेकेंडरी स्पर्मेटोसाइट बनेगा, फिर स्पर्मेटोजोआ बनेगा। स्पर्मेटोजोआ बेसिकली क्या हैं? स्पर्म्स हैं, ठीक है, क्या हैं? स्पर्म्स। अच्छा, इस प्रोसेस को स्पर्मेटोजेनेसिस कहा जाता है। इस पर डिटेल में वीडियो ऑलरेडी मैंने बना दी है। यहाँ पर जस्ट अंडरस्टैंडिंग के लिए मैंने आपको बताया कि कुछ स्पेशल टाइप के सेल्स हैं जो मेल टेस्टिस में मौजूद होते हैं जिन्हें स्पर्मेटोगोनियम कहा जाता है। उनके अंदर meiosis का मैकेनिज्म होता है जिसके नतीजे में, नतीजे में स्पर्म्स की प्रोडक्शन होती है। सो स्पर्मेटोगोनियम गोनियम के जो सेल्स हैं उनका इनिशियल क्रोमोसोम नंबर 46 होता है, जो स्पर्म्स बनते हैं उनका क्रोमोसोम नंबर 23 रह जाता है, राइट। सो हो गया कंसेप्ट क्लियर। अब हम फीमेल की बॉडी के बॉडी के अंदर की बात करते हैं। फीमेल की बॉडी के अंदर ओवरीज के अंदर फॉलिकुलर सेल्स में ओगोनियम स्पेशल टाइप के सेल्स होते हैं, ओगोनियम, जो कि 46 नंबर ऑफ chromosomes रखते हैं। सो इन सेल्स के अंदर meiosis का मैकेनिज्म होता है, प्राइमरी oocyte बनता है, सेकेंडरी oocyte बनता है और पोलर बॉडी बनती है जिससे सेकेंडरी पोलर बॉडी बनती है। सो सेकेंडरी oocyte से एग की प्रोडक्शन होती है। डिटेल मैकेनिज्म पर मैंने वीडियो बनाई हुई है जहाँ पर इंफॉर्मेशन के लिए आपको बता रहा हूँ। सो एग की प्रोडक्शन होती है, यानी फीमेल के अंदर जो फंक्शनल सेल है ना उसे हम एग बोलते हैं और ये एग ही होता है और इसमें क्रोमोसोम नंबर 23 होते हैं। वैसे meiosis की एक ख़ास बात है कि एक सेल से चार सेल्स बनते हैं। सो इसका मतलब ये नहीं है कि फीमेल की बॉडी के अंदर सिर्फ एक ही सेल्स सेल बनेगा, सेल और भी बनेंगे, एक दो तीन, तीन और सेल्स भी बनेंगे, बट फंक्शनल एक ही सेल होगा जिसे एग सेल कहा जाता है। जबकि मेल के अंदर जो चार सेल्स बनेंगे, जो स्पर्म्स होंगे, वो चारों के चारों फंक्शनल होंगे। क्लियर हो गया? सो meiosis में हमें क्या देखने को मिले, एक बात तो यहाँ पर मैंने आपको ये समझानी है कि meiosis ओवरीज और टेस्टिस के अंदर आपको देखने को मिलेगा। मेल्स में टेस्टिस के अंदर meiosis का मैकेनिज्म होगा, फीमेल में ओवरीज के अंदर होगा। अगर आप ज़्यादा स्पेसिफिकली इस चीज़ को नोट करना चाहते हैं तो मेल्स की टेस्टिस के अंदर स्पर्मेटोगोनियम सेल्स के अंदर meiosis का मैकेनिज्म होगा और फीमेल ओवरीज के अंदर ऊगोनियम सेल्स के अंदर meiosis का मैकेनिज्म होगा। और इसके नतीजे में चार सेल्स जो बनेंगे, चाहे वो फीमेल के अंदर हो मेल के अंदर हो, उन चार सेल के अंदर जो क्रोमोसोम नंबर है वो हाफ रह जाएगा, ट्वेंटी थ्री रह जाएगा। क्लियर हो गया? सो, मैंने आपको ये जो बात समझाई है अभी तक, इससे हमें meiosis की इंपॉर्टेंस का भी पता चल जाएगा। और meiosis की इंपॉर्टेंस में सबसे मेन जो इंपॉर्टेंस है, बल्कि दो इंपॉर्टेंस हैं, एक तो इस स्टेप के अंदर स्टडी करेंगे और एक इस इस इंफॉर्मेशन के अकॉर्डिंग जो हमें पता चला वो ये है कि genetic continuity from generation to generation meiosis के ज़रिए हो रही होती है। यानी कि सेल्स का क्रोमोसोम नंबर हाफ रह जाना, स्पर्म सेल और एग के अंदर भी हाफ हो जाना, और ये जब दोनों मिलेंगे तो अगेन से 46 जो ह्यूमन की रिक्वायरमेंट है ये बनना, ये कंटिन्यूटी, जेनेटिक कंटिन्यूटी को रिप्रेजेंट कर रहा है। यानी अगर ये half number of chromosome meiosis के ज़रिए ना हो रहे होते, 46 एक सेल से आते, 46 दूसरे सेल से, एटी नाइन्टी टू का कम्बिनेशन बनता, ठीक है। सो कुछ अजीब सी मखलूक तैयार होती। सो कंटिन्यूटी के लिए बहुत ज़रूरी है, जेनेटिक कंटिन्यूटी के लिए कि meiosis का मैकेनिज्म गैमीट्स के अंदर हो और वो गैमीट्स जब फ्यूज़ करें तो एक ह्यूमन इंडिविजुअल की ग्रोथ हो। क्लियर हो गया। और सेकंड इंपॉर्टेंस आ जाती है कि जेनेटिक वेरिएशन, यानी पेरेंट्स से जो बच्चे होते हैं, आप देखते हैं कि बच्चों के अंदर बहुत सारी करैक्टर्स ऐसी होती हैं जो न्यू होती हैं या जो थोड़ी बहुत डिफरेंट होती हैं, ठीक है, वेरिएशन इसे कहा जाता है। सो ये जो वेरिएशन है ये meiosis के प्रोसेस से ही आती है। कैसे आती है अब ये मैं आपको बताने वाला हूँ। सो बच्चे क्या करते हैं, यूजुअली अपने पेरेंट्स से डिफरेंट होते हैं, यानी आपने ऐसा बच्चा तो नहीं देखा होगा कि वो बिल्कुल अपने पेरेंट की कॉपी हो, ठीक है, अपने मेल पेरेंट की कॉपी हो कोई लड़का, अगर कोई लड़की है वो अपनी फीमेल पेरेंट की कॉपी, ऐसा नहीं होता, वो मिक्सचर होते हैं दोनों पेरेंट्स का, ठीक है। और डेफिनेटली वो सिमिलैरिटीज़ भी रखते हैं अपने पेरेंट्स के साथ, बट डिफरेंट भी होते हैं। सो ये ये भी बहुत इंपॉर्टेंट मैकेनिज्म है meiosis के अंदर, जो वेराइटीज़ और वेरिएशन आती हैं और इससे बहुत बेनिफिट्स होते हैं जो आगे हम जेनेटिक्स की कंटिन्यू लेक्चर्स के अंदर स्टडी करते जाएंगे। सो जेनेटिक वेरिएशंस को क्रॉसिंग ओवर के ज़रिए हम देखते हैं, जो meiosis के मैकेनिज्म है हम अभी हम देखेंगे। सो meiosis का जो मैकेनिज्म है वो दो स्टेजेस में होता है या दो फेजेस में होता है, meiosis one and meiosis two. क्योंकि हमें पता है कि meiosis के एंड प्रोडक्ट में हमें फोर डाटर सेल्स मिलते हैं, फोर डाटर सेल्स मिलते हैं, mitosis में दो होते हैं। सो, इसलिए ज़रूरी है कि meiosis में दो मरतबा ये प्रोसेस चले, ठीक है। सो meiosis वन में दो सेल बनेंगे, फिर उन दो सेल से meiosis टू में चार सेल्स बनेंगे। क्लियर हो गया। अब हम meiosis वन को स्टडी करते हैं। ओके, meiosis वन का प्रोसेस हो या meiosis टू का प्रोसेस या mitosis का प्रोसेस, जो स्टेजेस हैं वो सब में सेम हैं। यानी meiosis वन में Prophase, Metaphase, Anaphase, Telophase आपको देखने को मिलेगी और इसके साथ हम वन लगा देंगे। यानी Prophase वन में अगर Prophase वन की डिस्कशन कर रहे हैं तो इसका मतलब हम meiosis वन की Prophase वन को स्टडी कर रहे हैं, ठीक है। और इसी तरीके से meiosis टू में भी Prophase, Metaphase, Anaphase, Telophase ये सारे स्टेप्स चलते हैं, साथ में हम टू लगा देते हैं ताकि हमें पता चले कि हम meiosis टू के Metaphase टू की बात कर रहे हैं, ठीक है। ओके, सो meiosis वन में भी पहला फेज़ क्या होगा, Prophase. तो अभी तक मैं इमेजिन कर रहा हूँ कि आपको mitosis अच्छे से समझ आया हुआ है, तब आपको ये सारी चीज़ें समझ आएंगी, क्योंकि बहुत सारी चीज़ें मैं यहाँ पर स्किप करने वाला हूँ जो mitosis में स्टडी हो चुकी हुई हैं। सो Prophase में आपको पता है क्या होता है, सेंट्रियोल्स मूव करते हैं अपने अपोजिट पोल की तरफ मूव करना शुरू करते हैं, ठीक है। न्यूक्लियर मेम्ब्रेन अगर बनी हुई है तो वो डिसअपियर होना शुरू हो जाती है, राइट। न्यूक्लियोलस डिसअपियर होना शुरू हो जाता है और क्रोमोसोम कंडेंस होना शुरू हो जाते हैं और क्रोमोसोम कंडेंस होकर नज़र आना शुरू हो जाते हैं। सो, ये तो बेसिक इन्फॉर्मेशन है जो Prophase के बारे में आपको पता होनी चाहिए। बट जो meiosis वन का Prophase वन है ये सबसे इंपॉर्टेंट फेज़ है, आपने याद रखना है, because जो meiosis की इंपॉर्टेंस मैंने आपको बताई थी, जेनेटिक वेरिएशन को जो इंपॉर्टेंस कंट्रीब्यूट करती है, उस प्रोसेस को क्रॉसिंग ओवर कहा जाता है। ये क्रॉसिंग ओवर का फिनोमेना meiosis वन के Prophase वन के अंदर हमें देखने को मिलता है। सो Prophase वन को फर्दर कुछ सब स्टेजेस में डिवाइड किया गया है, जिसमें leptotene, Zygotene, Pachytene, diplotene और डाइकाइनेसिस डिफरेंट स्टेजेस हैं, या फाइव डिफरेंट स्टेजेस आ जाती हैं Prophase वन की। और ये स्टेजेस रिप्रेजेंट कर रही होती हैं कि chromosomes के अंदर क्या हो रहा है, ठीक है। सो बारी बारी देख लेते हैं। सबसे पहली स्टेज आ गई लेप्टोटीन Prophase वन के अंदर। बाकी जो चीज़ें हैं वो मैंने आपको बता दी, अब हमारा फोकस होगा क्रोमोसोम के ऊपर। सो लेप्टोटीन स्टेज के अंदर क्या होगा, दो क्रोमोसोम कंडेंस होकर नज़र आना शुरू हो जाएंगे, ठीक है। क्रोमोसोम क्या हुआ है, कंडेंस हुए, अब नज़र आना शुरू हो चुके हैं और होमोलोगस chromosomes एक दूसरे के पास आना शुरू हो जाएंगे, ठीक है। फिर नेक्स्ट स्टेज स्टार्ट हो जाएगी जिसे Zygotene कहा जाता है, जिसमें जो होमोलोगस क्रोमोसोम, अच्छा यहाँ पर एक मैं आपको बात बता दूं कि ये जो होमोलोगस chromosomes हैं ये मैंने डिफरेंट कलर से यहाँ पर रिप्रेजेंट कर किए हुए हैं। इससे आपने ये कन्फ्यूजन नहीं लेनी कि ये क्रोमोसोम एक दूसरे से बिल्कुल डिफरेंट हैं, ठीक है। ये कलर मैंने डिफरेंट इसलिए रखे हैं ताकि जब क्रॉसिंग ओवर हो तो उसमें हमें अच्छे से समझ आए कि क्रॉसिंग ओवर में हो क्या रहा है। तो आपने ये समझना है कि ये होमोलोगस क्रोमोसोम है, यानी अगर इस क्रोमोसोम पर यहाँ पर हेयर कलर के लिए कोई जीन है तो इस क्रोमोसोम पर भी इस बाजू पर हेयर कलर के लिए जीन होगा, यानी सेम इंफॉर्मेशन ये कंट्रोल कर रहे हैं, बट अगेन से फ्लेवर डिफरेंट हो सकता है। ओके, लेप्टोटीन में क्या हुआ, क्रोमोसोम कंडेंस हुए, नजर आना शुरू हुआ है। Zygotene के अंदर क्या होगा, क्रोमोसोम एक दूसरे के करीब आएंगे, जाइगोट से निकला है, जाइगोट में यहाँ पर क्या हुआ, स्पर्म और एग की फ्यूजन हुई। सो Zygotene स्टेज के अंदर क्या हो रहा है, क्रोमोसोम आपस में मिल रहे हैं, यानी एक दूसरे के करीब आ रहे हैं। लेट्स से यह क्रोमोसोम है, ठीक है, ये इसका होमोलोगस दूसरा क्रोमोसोम है। ये दोनों क्रोमोसोम्स आपस में करीब आएंगे, बिल्कुल ऐसे जुड़ जाएंगे, ठीक है, और ये सेंट्रोमेयर से आपस में तकरीबन जुड़ जाएंगे, ठीक है। अब यहाँ पर सेपरेट करके दिखाना ज़रूरी है, वरना आपको समझ नहीं आएगी प्रोसेसेस की। बट ये एक दूसरे के बिल्कुल ऐसे करीब आ जाते हैं, जुड़ जाते हैं सेंटर से, ठीक है। और जब ये जुड़ते हैं तो इनके जो बाजू हैं, ठीक है, चार बाजू होते हैं ना, ये एक क्रोमोसोम का बाजू आ गया, ये दूसरा बाजू आ गया, ये तीसरा आ गया, ये चौथा, चार बाजू आते हैं। तो ये चार बाजू एक स्ट्रक्चर अपीयर होती है जिसे टेट्रेड कहा जाता है, ठीक है। तो चार बाजू बन जाते हैं, इसे इन चार बाजुओं को टेट्रेड कहा जाता है। तो Zygotene स्टेज के अंदर क्या हो रहा है, क्रोमोसोम एक दूसरे के साथ जुड़ जाते हैं, ठीक है। जब एक दूसरे के साथ ऐसे जुड़ जाते हैं तो इस प्रोसेस को कहा जाता है साइनेप्सिस, ठीक है। साइनेप्सिस का प्रोसेस हो गया। साइनेप्सिस में आपको क्या देखने को मिलता है, क्रोमोसोम की टेट्रेड स्ट्रक्चर देखने को मिलती है, यानी चार क्रोमेटिड्स आपको क्रोमोसोम के दिखाई देते हैं जुड़े हुए। क्लियर हो गया। अब नेक्स्ट स्टेज की तरफ चलते हैं जिसे Pachytene स्टेज कहा जाता है। Pachytene स्टेज के अंदर सबसे इंपॉर्टेंट मैकेनिज्म और होता है जिसे क्रॉसिंग ओवर कहा जाता है। और क्रॉसिंग ओवर क्या है, याद रखिए, exchange of part between chromosome. Chromosome के बाजुओं के जो पार्ट्स हैं ना, एक दूसरे के साथ एक्सचेंज हो जाते हैं, ठीक है। Let's say यहाँ पर मैंने आपको बताया कि ये हेयर कलर को कंट्रोल करने वाला जीन है और यहाँ पर भी हेयर कलर को कंट्रोल करने वाला जीन है, ये दोनों आपस में जुड़े। यहाँ पर थोड़ा सा हम डिफरेंट मैकेनिज्म में मिक्सिंग कर रहे हैं, बट हो रहा होता है सेम क्रोमेटिड मिक्स हो रहा होता है, ठीक है, यानी जहाँ पर हेयर कलर को कंट्रोल करने वाला जीन होगा। सो ये वाला जीन इस क्रोमोसोम के साथ रिप्लेस हो जाएगा और ये वाला जीन इस क्रोमोसोम के साथ रिप्लेस हो जाएगा, ठीक है, इस बात को समझिएगा। सो इस चीज़ को क्रॉसिंग ओवर कहा जाता है। ये एक बहुत ब्यूटीफुल मैकेनिज्म है। सो क्रॉसिंग ओवर में क्या हो रहा है, साइनेप्सिस के बाद क्रोमोसोम जब आपस में जुड़े हैं उसके बाद क्या हुआ कि क्रोमोसोम्स ने अपने पार्ट्स को एक्सचेंज किया, यानी कि यहाँ से ये ब्लू पार्ट, ब्लू क्रोमोसोम का जो पार्ट है ये रेड के साथ जाकर कनेक्ट हो गया, ठीक है, यहाँ से भी लेट से ये रेड के साथ जाकर कनेक्ट हो गया, और जो रेड पार्ट है ये ब्लू के साथ जाकर कनेक्ट हो गया, ठीक है, ऐसे आ रही है समझ। तो क्या हुआ, क्रॉसिंग ओवर हुई कि नहीं, यानी पीसेस क्रॉस हो गए एक दूसरे के, ठीक है। सो इस मैकेनिज्म को क्रॉसिंग ओवर कहा जाता है। यानी साइनेप्सिस के एग्जैक्टली बात क्या हुआ है कि chromosomes ने अपने पार्ट्स को एक्सचेंज कर लिया है और इस प्रोसेस को क्रॉसिंग ओवर कहा जाता है। क्योंकि ये सबसे इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट प्रोसेस है, इसलिए यहाँ पर मैं थोड़ा टाइम ले रहा हूँ। ओके, सो इस स्टेज को कहा जाता है Pachytene. सो अगर आपसे एमसीक्यूज पूछा जाए कि क्रॉसिंग ओवर कौन से स्टेज के अंदर हो रही है, तो आपने बताना है Pachytene के स्टेज के अंदर क्रॉसिंग ओवर का मैकेनिज्म देखने को मिलता है। ओके, अब स्टेज आ, आ जाती है डिप्लोटीन। डिप्लोटीन स्टेज के अंदर क्या होता है, क्रॉसिंग ओवर हो चुकी है, एक्सचेंज ऑफ पार्ट्स हो चुका है। अब ये क्रोमोसोम थोड़ा सा एक दूसरे से दूर जाना शुरू हो जाते हैं, यानी ये सेंट्रोमेयर से जुड़े हुए थे ना, ये एक दूसरे से दूर जाना शुरू होते हैं, लेकिन वो वाला पार्ट जहाँ पर पार्ट्स एक्सचेंज हुए हैं, यानी क्रोमेटिड का वो वाला पार्ट जहाँ पर पार्ट्स एक्सचेंज हुए हैं, वो इस तरीके से आपस में जुड़ा होगा। सेंट्रोमेयर से ये अलग हो जाएंगे लेकिन क्रोमेटिड के पार्ट जुड़े होंगे, और वो जो क्रोमेटिड का पार्ट आपस में जुड़ा होगा वो ऐसे क्रॉस लाइक अपीयरेंस दे रहा होगा, और इस स्ट्रक्चर को, इस रीजन को कियाज्मेटा कहा जाता है। सो ये एक आ गई, इसे कियाज्मा या कियाज्मेटा कहा जाता है। So this region is called chiasmata. Clear हो गया। सो क्रॉसिंग ओवर का मैकेनिज्म पहले हुआ है पेकाइटीन स्टेज के अंदर। डिप्लोटीन स्टेज के अंदर क्या हुआ, क्रोमोसोम एक दूसरे से दूर जा रहे हैं, ठीक है, लेकिन जिस एरिया से वो आपस में क्रॉस हुए थे, क्रॉसिंग ओवर का मैकेनिज्म हुआ था, वो वहाँ पर अटैच है और उस स्ट्रक्चर को कियाज्मेटा कहा जाता है। सो क्रॉसिंग ओवर वाली जो स्ट्रक्चर है उसे क्या कहा जाता है, कियाज्मेटा, और वो ज़्यादा अच्छे से अपीयर होती है, नज़र आती है डिप्लोटीन स्टेज के अंदर। ओके, फिर लास्ट स्टेज आ जाती है Prophase 1 की, डायकाइनेसिस, जिसके अंदर क्रोमोसोम फुली कंडेंस हो जाते हैं और क्लियरली नज़र आना शुरू हो जाते हैं, यानी पूरे तरीके से जोड़ के हमें नज़र आ रहे होते हैं डायकाइनेसिस के अंदर, ठीक है। सो ये आ जाता है Prophase 1। ओके, अब हम Metaphase 1 की तरफ चलते हैं, क्योंकि क्रोमोसोम के अंदर जो क्रॉसिंग ओवर होनी थी वो सारी हो चुकी है। अब Metaphase 1 के अंदर क्या होता है, होमोलोगस जो chromosomes होते हैं वो एक प्लेट की फॉर्म में आ जाते हैं, यानी दरमियान में सेंटर में आ जाते हैं। Metaphase में क्या होता है, Metaphase प्लेट बनती है, ठीक है, सेंटर में आ जाते हैं, स्पिंडल फाइबर्स अराइज करती हैं, राइट, स्पिंडल फाइबर्स निकलती हैं और chromosomes को सेंटर से पकड़ लेती हैं, सेंट्रोमेयर से पकड़ लेती हैं। सेंट्रोमेयर पर काइनेटोकोर प्रोटीन होती है जिसके साथ स्पिंडल फाइबर्स जाकर अटैच हो जाती हैं। जैसे ही स्पिंडल फाइबर्स जाकर अटैच होती हैं तो ये पुल फोर्स लगाती हैं और क्रोमोसोम को अपने अपने पोल में खींचना शुरू कर देती हैं। अब आपने अगर कुछ डिफरेंस फील किया हो तो वह वो ये फील किया होगा कि Metaphase के अंदर, सॉरी mitosis के Metaphase के अंदर क्या होता है कि क्रोमोसोम को स्पिंडल फाइबर्स दोनों साइड से पकड़ती हैं, बट जहाँ पर एक साइड से जो स्पिंडल फाइबर सेंट्रियोल से निकली हैं, सेंट्रोसोम से निकली हैं, उसने क्रोमोसोम को एक साइड से पकड़ा है, दूसरी साइड से नहीं पकड़ा। अगर दूसरी साइड से भी क्रोमोसोम पकड़ने होता तो क्रोमोसोम क्रोमोसोम स्प्लिट हो जाता, आधा हो जाता। बट जहाँ पर होमोलोगस क्रोमोसोम का एक पेयर एक साइड पे चला जाएगा, दूसरा पेयर दूसरी साइड पे चला जाएगा। सो Metaphase प्लेट के अंदर क्या हुआ, स्पिंडल फाइबर्स आए, Metaphase प्लेट बनी हुई थी, स्पिंडल फाइबर्स ने chromosomes को सेंटर से पकड़ा और अपनी तरफ पुल लगाना शुरू कर दिया। सो Anaphase 1 में क्या होगा, ये क्रोमोसोम स्पिंडल फाइबर की पुल फोर्स की मदद से अपोजिट पोल में मूव करना शुरू कर देंगे। सो ये अपोजिट पोल में चले गए हैं। टीलोफेज 1 में क्या होगा, इनके इर्द गिर्द न्यूक्लियर मेम्ब्रेन अपीयर होगी और कम्प्लीटली दो न्यूक्लियस एक सेल के अंदर हमें देखने को मिल, मिलेंगे। फिर नेक्स्ट मैकेनिज्म चलेगा जिसे क्या कहा जाता है, साइटोकाइनेसिस, राइट। सो साइटोकाइनेसिस के अंदर क्या होता है, साइटोप्लाज्म की डिवीजन होती है।
साइटोकाइनेसिस के अंदर क्या होता है, साइटोप्लाज्म की डिवीजन होती है, क्लीवेज फरो बनता है और एक सेल से दो सेल्स बन जाते हैं। सो दो सेल्स के अंदर आप देख पा रहे हैं, एक में ये वाला, ये वाले क्रोमोसोम चले गए, दूसरे में ये वाले चले गए। क्लियर हो गया? ओके, सो meiosis वन का मैकेनिज्म कंप्लीट हो चुका है, जिसके एंड में हमें दो सेल्स मिल चुके हैं, जिसके अंदर होमोलोगस chromosomes में से एक पेयर एक सेल में चला गया, दूसरा पेयर दूसरे सेल में चला गया। सो ऑलरेडी जो क्रोमोसोम नंबर है वो तकरीबन हाफ हो चुका है। क्लियर हो गया? ओके, अब चलेगा सेकंड मैकेनिज्म जिसे meiosis टू कहा जाता है। याद रखिए meiosis टू बिल्कुल एग्जैक्ट कॉपी है mitosis के, ठीक है। सो meiosis टू में वही होगा, Prophase वन में क्या होता है, न्यूक्लियर मेम्ब्रेन डिसअपियर होगी, सेंट्रियोल अपोजिट पोल में जाना शुरू होंगे और क्रोमोसोम अपीयर होना शुरू हो जाएंगे कंडेंस होने के बाद। सो, फिर नेक्स्ट फेज चलेगा जिसे Metaphase टू कहा जाता है। सो Metaphase टू में क्या होगा, ये क्रोमोसोम को स्पिंडल फाइबर सेंटर से पकड़ेंगे, ठीक है। सो, ये अब क्या होगा कि chromosomes को स्पिंडल फाइबर दोनों साइड से पकड़ेंगे, ठीक है। दोनों साइड से जब पकड़ेंगे तो यहाँ पर इस क्रोमोसोम के अंदर जो कोहेसन प्रोटीन होती है वो सेपरेट एंजाइम की मदद से डिग्रेड होगी और ये क्रोमोसोम आपस में अलग हो जाएगा, सेपरेट हो जाएगा, ठीक है। इसका एक बाजू एक तरफ चला जाएगा, दूसरा बाजू दूसरी तरफ चला जाएगा। सो ये स्ट्रक्चर हमें देखने को मिलेगी। लेट्स से ये Anaphase आ गया, ठीक है। फिर टीलोफेज में क्या होगा, इसके इर्द गिर्द न्यूक्लियर मेम्ब्रेन दोबारा से बनेगी और दो सेल इससे भी साइटोकाइनेसिस की मदद से दो सेल बन जाएंगे। सो लेट्स से इसमें meiosis टू चला, इससे दो सेल बने, इसमें meiosis टू चला, इससे भी दो सेल बने। सो टोटल हमारे पास चार डाटर सेल्स आ जाते हैं जिसमें क्रोमोसोम नंबर ट्वेंटी थ्री होता है। क्लियर हो गया? ओके, क्विकली रिव्यू कर देता हूँ मैं आपके लिए meiosis को। मैंने आपको बताया meiosis का मैकेनिज्म स्पेशल सेल्स के अंदर होता है, यानी टेस्टिस और ओवरीज के अंदर। यहाँ पर मैं लिख देता हूँ ओवरीज, ओवरीज के अंदर ये मैकेनिज्म हमें देखने को मिलता है, जिसके नतीजे में जो सेल्स बनते हैं उनमें क्रोमोसोम नंबर हाफ रह जाता है। Meiosis के एंड प्रोडक्ट में चार डाटर सेल्स बनते हैं। इसकी इंपॉर्टेंस ये आती है कि जेनेटिक कंटिन्यूटी रहती है फ्रॉम जनरेशन टू जनरेशन और चेंजेस हमें बच्चों के अंदर देखने को मिलती हैं due to the process of crossing over. फिर हमने meiosis को दो स्टेजेस में डिवाइड किया, prophase one, sorry meiosis one and meiosis two. Meiosis one का सबसे इंपॉर्टेंट फेज Prophase वन, जिसके अंदर क्रॉसिंग ओवर का मैकेनिज्म देखने को मिला, जिसमें दो होमोलोगस chromosomes के दरमियान एक्सचेंज ऑफ पार्ट हमें देखने को मिला, जिससे जीन्स एक दूसरे के साथ मिक्स हो रहे हैं, ठीक है। यानी एक हम कह कह सकते हैं कि वो चेकर बोर्ड सा बन रहा है, एक डिफरेंट पैटर्न सा बन रहा है जीन्स का, इसी वजह से जो वेरिएशन है बच्चों के अंदर देखने को मिलती हैं। फिर Metaphase वन के अंदर क्या हुआ, होमोलोगस क्रोमोसोम का एक पेयर एक साइड चला गया, दूसरा पेयर दूसरी साइड चला गया। सो इस तरीके से क्रोमोसोम नंबर हाफ रह गए, ट्वेंटी थ्री रह गए। अब ये जो ट्वेंटी थ्री क्रोमोसोम थे, ज़ाहिर बात है इनके दो बाजू हैं ना, तो एक बाजू के अंदर वो पूरी इंफॉर्मेशन है, दूसरे बाजू के अंदर भी वो पूरी इंफॉर्मेशन है। सो वो इंफॉर्मेशन सेपरेट होने के बाद दो सेल जो न्यू बनेंगे उनके अंदर ट्रांसफ़र हो जाएगी। सो होपफुली आपको लेक्चर समझ में आया होगा। नेक्स्ट लेक्चर तक के लिए मुझे इजाज़त है, शुक्रिया, अल्लाह हाफिज़।